नमस्कार फ्रेंड फ्रेंड हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड जैसा कि आप जानते हैं कि ग्रुप डी एएलपी की जो रिक्रूटमेंट निकल के आ रही है फ्रेंड इसमें ITI वाले बच्चों के लिए गोल्डन चांस है और ये दोनों भर्ती ITI वाले बच्चों के लिए है। तो फ्रेंड आज हम लोग इस पर नोटिस जो निकल के सामने आ रहा है इस पर चर्चा करने वाले हैं और देखेंगे कि इसमें जो पोस्ट आने वाली है वो किन किन जोन से कितनी कितनी पोस्ट आने वाली है। वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा ताकि आपको जानकारी मिल सके और आप लोग के लिए मैं यही कहना चाहूँगा कि तैयारी में आप लोग अभी से ही लग जाएं ताकि ये जो भर्ती है ऐसा ना हो कि आप इसमें छूट जाएं या आपका सिलेक्शन ना हो। मेरा कहने का मतलब यही कि आप ऐसा तैयारी करें कि ये भर्ती आपका दोनों जो भर्ती आने वाली है ये आप लोग के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और फ्रेंड आप लोग वीडियो को लास्ट तक बने रहते हैं लेकिन शेयर नहीं करते हैं, ये बहुत बड़ी बात आप कह सकते हैं कि आप लोग मतलब वीडियो को शेयर ज़रूर करिए, इसलिए फ्रेंड कि और भी जो बच्चे हैं वो भी तैयारी में लगे और जो है उनको भी जानकारी हो सके कि हाँ हमारे चैनल पर जो भी जानकारी दी जाती है वो रियल होती है। तो फ्रेंड ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग नोटिस को देखते हैं और उसमें कितने कितने जोन तक जो है वैकेंसी निकाली जा रही है सारा कुछ हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड ये आप देख सकते हैं ये लोको पायलट के लिए रिक्त पद भरने को लेकर Railway बोर्ड ने दिखाई सख्ती। लोको पायलट जो ALP और एलपी लोको पायलट होते हैं उनके लिए जो इसमें दिया गया टेक्नीशियन के लिए भी दी गई है। तो इसमें आप देख सकते हैं बढ़ती ट्रेनों के बावजूद Railway में आठ हज़ार नौ सौ अड़सठ पद लोको पायलट के रिक्त हैं। मतलब ये ए, बात की जाए एएलपी की नहीं बात की जाए, सिर्फ लोको पायलट की बात की जा रही है। एएलपी टेक्नीशियन ऐसे में जो है देखा जाए तो बहुत सी सीटें हैं। अगली बार क्या था फ्रेंड साठ तीस हज़ार बात की जाए तो आप लोग समझ लीजिए तीस हज़ार के समथिंग हमारी जो है वैकेंसी थी, लेकिन बाद में उसकी दुगना हो गई थी, साठ हज़ार वैकेंसी, बासठ हज़ार वैकेंसी हो गई थी। ऐसे में आप समझ लीजिए कि जो वैकेंसी हमारी निकल के आएगी वो कम से कम तीस प्लस वैकेंसी रहेगी, तीस हज़ार प्लस वैकेंसी देखने को मिलेगी। तो हम लोग थोड़ा सा इसको नीचे देख लेते हैं, इसमें क्या बोला गया है कि इसमें जो है रेल मंत्रालय की ओर से नई नई ट्रेन संचालन को लेकर भले ही नियमों में बदलाव कर मांग अनुसार ट्रेनों का संचालन कर दिया, मगर जोनल Railway द्वारा रिक्त पदों का गंभीरता से नहीं लेने से Railway में वर्तमान में रनिंग संवर्ग में आठ हज़ार नौ सौ अड़सठ पदों या पद लोको पायलट के रिक्त हो गए हैं। इससे सहज अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि कार्यरत लोको पायलट से कितने घंटे लेट वर्क कराया जा रहा है। तो मतलब इसका कहने का मतलब यह है कि जो नई ट्रेनें या फिर आप कह सकते हैं जो भी पुराने लोको पायलट थे उनके द्वारा जो कार्य किया जा रहा है वो काफ़ी ज़्यादा किया जा रहा है। और बात की जाए तो फ्रेंड काफ़ी लेट भी ट्रेनों की संग मतलब आप कह सकते हैं लेट भी ट्रेनें आना आने जाने का मतलब आप कह सकते हैं कि ज़्यादा इसमें जो है प्रोसेस है। तो इस वजह से जो है लोको पायलट की संख्या भी कम है।
तो न्यू रिक्रूटमेंट जो है भरने के लिए रेल मंत्रालय ने सख्ती दिखाई है। और यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि जो है जोन वाइज इन्होंने क्या क्या मतलब जो है निकाला है। तो किस जोनल Railway में कितने रिक्त पद हैं तो ये आप देख सकते हैं। जो है सीआर में आप देख सकते हैं मेल मोटर मैन शटर सहायक, इसमें आप देख सकते हैं कुल कितने कितने पोस्ट दिए गए हैं। इको रेस्ट में जो है आप देख सकते हैं मेल में जो है यहाँ पे दस अड़तीस, मोटर वैन में जीरो दिया गया, शटर में जो है एक सौ सत्तानवे, सहायक में जो है यहाँ पे बात की जाए जो एएलपी होते हैं सहायक में जो है वहाँ पे तीन सौ उनहत्तर सीटें दी गई हैं। फिर ईसीआर में जो है पाँच सौ अट्ठासी, मोटर मैन में जो है दो सौ बयालीस और शटर में जो है यहाँ पे दो सौ सत्तानवे, फिर सहायक में एक सौ चौरासी। तो उसके बाद आप देख सकते हैं एनसीआर में जो है यहाँ पे बात की जाए तो ये चौदह सौ चौरानवे, उसके बाद यहाँ पे शटर में जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सौ इक्यावन है। उसके बाद सहायक में आप देख सकते हैं यहाँ पे जो सीटें यहाँ पे रिक्त पद जो हैं वो छः सौ छत्तीस यहाँ पे दी गई हैं। फिर आप देख सकते हैं N C R N C R मतलब इलाहाबाद की तरफ जो भी आते हैं, इलाहाबाद, कानपुर, ये सब एनसीआर में ही आते हैं। आप लोग ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा। यहाँ पे अगर बात की जाए तो शटर में 115 है, सहायक में अभी तक कोई भी सीट इसमें खाली नहीं है, ये भी थोड़ा ध्यान देना है। फिर एनएफआर में जो है यहाँ पे 242 मेल में दिया गया, शटर में 133, सहायक में जो है तिरालीस दिया गया है। एनआर में जो है यहाँ पे बात की जाए तो मेल में 921 दिया गया है, शटर में 680 और सहायक में 100 सीटें दी गई हैं। फिर N W U R N W U R में जो है 116 दिया गया है इसमें मेल में, और शटर में तिरालीस और 28 जो है लो सहायक में जो है सीटें दी गई हैं। फिर एस सी आर में जो है दस चौरासी मतलब एक हज़ार चौरासी सीटें हैं। फिर यहाँ पे जो है बात की जाए तो आप देख सकते हैं शटर में जो है एक सौ उनचास और सहायक में एक हज़ार आठ सीटें इसमें खाली हैं। उसके बाद सी ई आर में जो है सात सौ तिरालीस सीटें हैं। फिर शटर में जो है देख सकते हैं आप तीन सौ बानवे। फिर यहाँ पे जो है सहायक में सोलह सौ बत्तीस सीटें दी गई हैं। तो ऐसे में टोटल जो कुल सीटों की संख्या है आप लोग ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे टोटल जो है आठ हज़ार नौ सौ अड़सठ सीटें दी गई हैं, लेकिन जो है बहुत सी सीटें अभी रिक्त हैं। आने वाले समय में जब हमारी वैकेंसी निकलेगी तो वो कम से कम आप मान के चलिए पंद्रह हज़ार प्लस ही वैकेंसी रहेगी, इससे कम वैकेंसी नहीं आएगी, आप ध्यान दीजिएगा। और ये जो रिक्रूटमेंट जो बात की जा रही है एएलपी के लिए या एलपी के लिए जो है आप जान लीजिए, एएलपी या एलपी के लिए वो हमारी जो रिक्रूटमेंट निकल के आएगी वो बाईस के आप मतलब आप समझ लीजिए 22 खत्म होते हुए लास्ट तक, मतलब 23 आप कह सकते हैं, उसमें आपको वैकेंसी 100% देखने को मिल जाएगी। और अब बात की जाए ग्रुप डी की, तो ग्रुप डी की भी हमारी वैकेंसी 2023 में आप कह सकते हैं हमारी वैकेंसी ओपन हो जाएगी, मतलब न्यू रिक्रूटमेंट आ जाएगा। बाकी ये जो रिक्रूटमेंट है वो प्रोसेस चलता रहेगा, उससे कोई मतलब है नहीं। लेकिन नई रिक्रूटमेंट जो देखने को मिलेगी ग्रुप डी में, वो अब हमारा 23 में ही निकलेगा। इसलिए कि Railway को अगर नहीं न्यू रिक्रूटमेंट निकालना होता तो वो पहले से ITI वाले बच्चों के लिए नोटिस ना निकालता। इस वजह से जो है ये उन्होंने ITI के लिए कंपलसरी भी कर दिया है कि ITI के जो भी बच्चे हैं उनके लिए जो है अब ग्रुप डी में हम क्या करेंगे कि इनके लिए सीटें रिजर्व कर देंगे, अदर जो बच्चे हैं उनको हम नहीं लेंगे, जो नॉन टेक्निकल हैं जिन्होंने ITI नहीं किया है। तो इसी वजह से उन्होंने नोटिस निकाला है। और अब जो है 2023 के आप कह सकते हैं 2023 जो हमारा आने वाला है उसमें रिक्रूटमेंट निकल के ग्रुप डी की भी आ जाएगी और 2022 के लास्ट तक हमारा ALP की भी जो है रिक्रूटमेंट देखने को मिल जाएगी। तो मेरा वीडियो बनाने का मतलब यही फ्रेंड कि आप लोग तैयारी में लग जाएं और ये जो भर्ती निकल के आएगी ये काफ़ी बड़ी मात्रा में निकल के आएगी, जिससे जितने भी ITI के बच्चे हैं वो अगर तैयारी में लगेंगे तो वो कहीं ना कहीं सिलेक्ट हो जाएंगे और उनका जॉब ज़रूर 100% लग जाएगा। तो मेरा वीडियो बनाने की यही पर्पज़ है, आप लोग तैयारी में लगें। बाकी कोई भी अपडेट आपको चाहिए तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर अभी भी कुछ अपडेट आपको अधूरी लगी तो ज़रूर आप कमेंट करें और वीडियो को आप लोग शेयर नहीं किए फ्रेंड तो शेयर ज़रूर कर दें, इसलिए कि वीडियो जब आप शेयर करेंगे तो और भी बच्चों को जानकारी हो जाएगी। तो वीडियो को ज़रूर शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। So thanks for watching and bye bye.